दोस्तों, हमारे खाने से प्राप्त होने वाले पोषण को हम प्रमुख तौर पर तीन भागों में विभक्त कर सकते हैं। पहला कार्बोहाइड्रेट, दूसरा प्रोटीन और तीसरा है फैट। इन तीनों में से प्रोटीन और फैट हमारे शरीर के लिए एसेंशियल न्यूट्रिशन है, वहीं कार्बोहाइड्रेट नॉन एसेंशियल की श्रेणी में आता है। वहीं दोस्तों, एक रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा वेजिटेरियन लोग अर्थात शाकाहारी लोग तकरीबन 40% के करीब भारत में पाए जाते हैं। तो ऐसे में प्रोटीन जो प्रमुख तौर पर पशुओं से प्राप्त होने वाले आहार में ही साधारणतः पाया जाता है, उसकी कमी होना एक बड़ी ही साधारण सी बात है। और इस चीज़ को डब्ल्यू एच ओ की 2017 की रिपोर्ट भी कहती है कि भारत में 73% लोग प्रोटीन डेफिशिएंसी के शिकार हैं। और दोस्तों, यह सर्वे भारत के शहरों में किया गया था, तो आप कल्पना ही कर सकते हैं कि गांव की हालत क्या होगी। तो ऐसे में वेजिटेरियन और वीगन लोगों के लिए सोयाबीन एक मसीहा बनकर सामने आता है प्रोटीन के विकल्प के रूप में। तो आज हम इस वीडियो में इसी सोयाबीन के विषय में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं कि क्या सच में सोयाबीन वो मसीहा है प्रोटीन की तलाश करते हुए वेजिटेरियन लोगों के लिए, या फिर ये एक धीमा जहर है जो विभिन्न प्रकार के नकारात्मक प्रभाव हमारे शरीर के ऊपर डालता है। इन सब के अलावा आप लोगों द्वारा सोयाबीन के विषय में पूछे गए अधिक से अधिक सवालों के जवाब भी मैं इसी वीडियो में सम्मिलित करने का प्रयास करूंगा। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए सबसे पहले सोयाबीन के अच्छे पक्ष के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिर क्यों सोयाबीन की इतनी अधिक प्रशंसा की जाती है। उसके पश्चात इसके नकारात्मक पक्ष के बारे में बात करेंगे और अंत में सोयाबीन के प्रयोग को लेकर मेरा क्या मत है वो भी मैं आप सभी के साथ साझा करूंगा। साथ ही साथ किस प्रकार सोयाबीन के नकारात्मक प्रभावों को बहुत हद तक दूर किया जा सकता है, इससे जुड़े कुछ तथ्य भी मैं आप सभी के साथ साझा करने का प्रयास करूंगा। साथ ही साथ सोयाबीन से जुड़े अन्य विषयों को भी, महत्वपूर्ण विषयों को भी इसी वीडियो में हम समेटने का प्रयास करेंगे। चलिए सबसे पहले सकारात्मक पक्ष की चर्चा कर लेते हैं। दरअसल सोयाबीन में हाई क्वालिटी का प्रोटीन पाया जाता है जो आमतौर पर जानवरों से प्राप्त होने वाले आहार में ही प्रायः होता है। साथ ही साथ सोयाबीन उन गिने चुने वेजिटेरियन खाद्य पदार्थों में से एक है जिसमें सभी प्रकार के एसेंशियल एमिनो एसिड पाए जाते हैं। ये ऐसे एमिनो एसिड होते हैं जिनकी हमारे शरीर को आवश्यकता तो होती है, पर हमारा शरीर इन्हें खुद से बना नहीं पाता है। इन सब के अलावा सोयाबीन फाइबर का बहुत ही अच्छा सोर्स है, प्रोटीन से भरपूर है, इसमें भी कोई शक नहीं है। साथ ही साथ सैचुरेटेड फैट की मात्रा इसमें बहुत ही कम होती है, जो कि मांस आदि में बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके चलते हाई कोलेस्ट्रॉल, हृदय संबंधी विकार आदि होने की समस्याएं मांस खाने वाले लोगों में अधिक होती है। वहीं सोयाबीन के प्रयोग से ये संभावनाएं बहुत ही कम हो जाती है। साथ ही साथ इसमें कोलेस्ट्रॉल पाया ही नहीं जाता और यह लैक्टोज फ्री भी है। जिन लोगों को लैक्टोज एलर्जी है, अर्थात जो दूध या दूध से बनी चीज़ों का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे में सोयाबीन के प्रयोग से उन्हें वो प्रोटीन प्राप्त हो जाता है जो दूध आदि के प्रयोग से प्राप्त होता है और इस प्रकार वो लैक्टोज के दुष्प्रभाव से भी बचे रहते हैं। साथ ही साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड का बहुत ही अच्छा ये सोर्स है और बहुत ही अधिक मात्रा में इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं। इन सब के अलावा बहुत सी रिसर्च में पाया गया कि सोयाबीन के प्रयोग से हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है, खून को ले जाने वाली नसों की सेहत अच्छी बनी रहती है, उनकी बाहरी परत लचीली बनी रहती है, हड्डियां मजबूत होती हैं और विभिन्न प्रकार के कैंसर से भी यह बचाता है। हालांकि इस विषय के ऊपर बहुत अधिक अनुसंधान नहीं हुआ है, तो कैंसर वाली बात को पूर्ण रूप से प्रमाणिक नहीं माना जा सकता है। इतनी सब खूबियां होने के पश्चात भी आखिर ये सवाल क्यों उठता है कि सोयाबीन हमारे लिए हानिकारक है? चलिए इसका जवाब ढूंढने का प्रयास करते हैं और अब जानते हैं सोयाबीन के नकारात्मक पक्ष के बारे में। तो दोस्तों, सोयाबीन के ऊपर जो सबसे पहला आरोप है वो है कि इसमें बहुत अधिक मात्रा में फाइटोएस्ट्रोजन पाए जाते हैं। फाइटो मतलब पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले एस्ट्रोजन। ऐसी बात नहीं है कि फाइटोएस्ट्रोजन केवल सोयाबीन में ही पाए जाते हैं, बल्कि गेहूं, मक्का, ओट्स, फ्लैक्ससीड, सूरजमुखी, कद्दू के बीज, तिल, बादाम, छोले, राजमा, विभिन्न प्रकार की दालें, आप किसी भी पेड़ पौधे से प्राप्त होने वाली चीज़ का नाम ले लीजिए, लगभग सभी में फाइटोएस्ट्रोजन पाए जाते हैं। परंतु तुलनात्मक तौर पर सोयाबीन में इनकी मात्रा बहुत ही अधिक होती है। कितनी अधिक, आप इस चीज़ का अंदाज़ा केवल इसी चीज़ से लगा सकते हैं कि 100 ग्राम छोले के अंदर लगभग 600 से 700 माइक्रोग्राम फाइटोएस्ट्रोजन मिलता है, जबकि 100 ग्राम सोयाबीन से बने आटे में फाइटोएस्ट्रोजन की मात्रा एक लाख, जी हाँ, एक लाख माइक्रोग्राम से भी अधिक होती है। दोस्तों, माइक्रोग्राम का मतलब होता है एक ग्राम का 10 लाखवां हिस्सा। तो ऐसे में आप कल्पना कर सकते हैं कि कितनी अधिक मात्रा में फाइटोएस्ट्रोजन सोयाबीन में पाया जाता है। हालांकि दोस्तों, ह्यूमन बॉडी में पाए जाने वाले एस्ट्रोजन की तुलना में ये फाइटोएस्ट्रोजन बहुत ही कम शक्तिशाली माना जाता है। लगभग 900 से 1000 गुना तक ये कम शक्तिशाली माना जाता है ह्यूमन बॉडी में पाए जाने वाले एस्ट्रोजन की तुलना में। परंतु निश्चित तौर पर बहुत अधिक मात्रा में शरीर में इसकी स्थिति होने पर न केवल महिलाओं के हार्मोन लेवल को ये प्रभावित कर सकता है, जिसके चलते उनके मेंस्ट्रुएशन साइकिल प्रभावित होती हुई कहीं ना कहीं दिखाई देगी। गर्भावस्था और बच्चे को दूध पिलाने की अवस्था में इसका प्रयोग न केवल माँ बल्कि बच्चे पर भी नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। साथ ही साथ विभिन्न रिसर्च में ये संभावनाएँ भी व्यक्त की गई हैं कि मूड स्विंग महिलाओं में विशेष तौर पर डिप्रेशन और एंजाइटी की स्थिति का भी ये कारण बन सकता है। इन सब के अलावा बहुत से वैज्ञानिकों का ये भी मत है कि पुरुषों में भी महिलाओं के सदस्य बहुत हद तक ये लक्षण उत्पन्न कर सकता है। साथ ही साथ पुंसत्व को भी ये प्रभावित कर सकता है, अर्थात उनकी फर्टिलिटी को भी ये प्रभावित कर सकता है। इन सब के अलावा सोयाबीन में पाए जाने वाले फाइटोएस्ट्रोजन अगर बहुत अधिक मात्रा में शरीर में उपस्थित हों तो किडनी फेलियर, किडनी स्टोन और मूत्राशय के कैंसर जैसी स्थिति को भी ये उत्पन्न कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं सोयाबीन की दूसरी बड़ी कमी के बारे में, जिसके चलते बहुत से लोग सोयाबीन खाने से परहेज करते हैं या ना खाने की सलाह देते हैं। दरअसल सोयाबीन का पाचन हमारे पाचन तंत्र के लिए किसी बुरे स्वप्न से कम नहीं है। हमारे पाचन तंत्र पर अत्यंत ही नकारात्मक प्रभाव इसका पड़ता है। हालांकि अगर सोयाबीन को फर्मेंटेड रूप में खाया जाए तो पाचन तंत्र पर पड़ने वाले नकारात्मक प्रभाव को बहुत हद तक दूर किया जा सकता है। यह वाली समस्या बहुत हद तक दूर हो सकती है अगर सोयाबीन का प्रयोग किण्वन क्रिया संपूर्ण होने के पश्चात किया जाए तो। जापान, चीन ऐसे देश जहां पर सोयाबीन बहुत पुराने समय से प्रयोग किया जा रहा है, वहां सोयाबीन का अधिकांश प्रयोग फर्मेंटेशन के पश्चात ही किया जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं सोयाबीन के तीसरे नकारात्मक पक्ष के बारे में, और दोस्तों वो है जेनेटिकली मॉडिफाइड सोयाबीन। दरअसल फसल को बचाने के लिए वैज्ञानिक फसल के डीएनए में कुछ इस प्रकार के बदलाव करते हैं कि वह फसल कीड़े मकोड़े और अन्य जानवरों के लिए प्रयोग योग्य ही ना रहे, ताकि फसल खराब होने की संभावनाएं कम से कम रह जाए। और दोस्तों जेनेटिकली मॉडिफाइड किसी भी खाद्य पदार्थ का मैं सख्त विरोधी हूँ। प्रकृति के साथ हुए इस प्रकार के छेड़छाड़ के परिणाम स्वरूप उत्पन्न खाद्य पदार्थ निश्चित तौर पर खाद्य प्रयोग हेतु मैं नहीं मानता हूँ। वहीं मैंने कहीं पढ़ा कि अमेरिका में मिलने वाले 80 से 90 प्रतिशत सोयाबीन से बने उत्पाद जेनेटिकली मॉडिफाइड सोयाबीन से बने होते हैं। हालांकि भारत में जीएमओ सोयाबीन के इंपोर्ट पर रोक है, परंतु समय-समय पर पशुओं के खाद्य प्रयोग हेतु इस रोक को हटा लिया जाता है, छूट दी जाती है। अभी पिछले साल अगस्त या सितंबर में यह छूट मिली थी और बहुत अधिक मात्रा में जेनेटिकली मॉडिफाइड सोयाबीन से बने पशु खाद्य पदार्थ का इंपोर्ट किया गया था। तो ऐसे में जो लोग मांस आदि का प्रयोग करते हैं उनको भी थोड़ा सावधान हो जाने की आवश्यकता है। अगर जानवरों को जीएमओ सोयाबीन का प्रयोग करवाया जाएगा तो ना केवल सोयाबीन के नकारात्मक प्रभाव मांस का सेवन करने वाले व्यक्ति में देखने को मिलेंगे, बल्कि जेनेटिकली मॉडिफाइड होने का भी दुष्प्रभाव उस व्यक्ति में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि आखिर हम करें तो करें क्या? प्रोटीन का इतना बेहतर विकल्प शाकाहारी लोगों के लिए कोई और उपलब्ध है ही नहीं, तो आखिर ऐसे में किया क्या जाए? चलिए जानते हैं कि आखिर विकल्प क्या उपलब्ध हैं। पहले शाकाहारी लोगों के बारे में बात कर लेते हैं। तो शाकाहारी लोगों के लिए मेरे दृष्टिकोण से सबसे बेहतर विकल्प है गाय का दूध और गाय के दूध से बने खाद्य पदार्थ, विशेष तौर पर पनीर। दरअसल पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले प्रोटीन को हमारा शरीर उचित प्रकार से अवशोषित नहीं कर पाता है, बल्कि जानवरों से प्राप्त होने वाले प्रोटीन की कन्वर्जन रेट अर्थात परिवर्तन दर पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले प्रोटीन की तुलना में लगभग दोगुनी होती है। तो ऐसे में अगर आप दूध या दूध से बने खाद्य पदार्थों से प्राप्त होने वाले प्रोटीन का सेवन पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले प्रोटीन की तुलना में आधा भी करते हैं तो समान रूप से आपको शरीर के ऊपर प्रभाव देखने को मिलेगा। हालांकि यह बात वे प्रोटीन के ऊपर मान्य नहीं होती है। चलिए अब बातें हैं वीगन लोगों के लिए क्या विकल्प उपलब्ध हैं। ऐसे लोग जो जानवरों से प्राप्त होने वाले किसी भी प्रकार के खाद्य पदार्थ का प्रयोग ही नहीं करते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए विकल्प की मात्रा काफ़ी सीमित हो जाती है। परंतु सबसे बेहतर विकल्प वीगन लोगों के लिए जो मुझे दिखाई देता है वो है सूखे मेवे। इसके अलावा दालें और मटर। जी हाँ, मटर बहुत ही अच्छा विकल्प है प्रोटीन की कमी को दूर करने के लिए, और इसमें फाइटो एस्ट्रोजन की मात्रा बहुत ही कम होती है। लगभग 100 ग्राम में 5 माइक्रोग्राम से भी कम फाइटो एस्ट्रोजन मटर में पाया जाता है, जबकि बादाम और सूखे मेवों में फाइटो एस्ट्रोजन की मात्रा मटर की तुलना में काफ़ी अधिक होती है, हालांकि सोयाबीन की तुलना में बहुत ही कम। रही बात सोयाबीन की प्रकृति की, तो इसे प्रयोग करने पर जिस प्रकार के प्रभाव पाचन तंत्र पर दिखाई देते हैं उसे देखते हुए मैं केवल यह अंदेशा ही व्यक्त कर सकता हूं कि इसकी प्रकृति किंचित उष्ण नजर आती है। अब अंत में वही सवाल उठता है कि आखिर क्या हमें सोयाबीन खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अगर मुझे ये चुनना हो कि मैं अपने लिए या अपने परिवार के लिए सोयाबीन से बने खाद्य पदार्थों का प्रयोग करूं या ना करूं, तो मैं इनका प्रयोग नहीं करना चाहूँगा। हालांकि जिन लोगों के पास कोई अन्य विकल्प उपलब्ध ही ना हो या फिर जिन आ, लोगों को इसके नकारात्मक प्रभाव पर विश्वास ना हो या इससे डर ना लगता हो, उन्हें ना मानते हो, तो ऐसे लोगों के लिए मेरी सलाह रहेगी कि आप अगर सोयाबीन का प्रयोग करने का विचार कर रहे हैं तो बहुत ही थोड़ी मात्रा में सप्ताह में एक से दो बार अधिक से अधिक इसका प्रयोग करें। अन्य किसी स्थिति में मैं किसी को भी इसे प्रयोग करने की नहीं सलाह देता हूँ। आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।